गाइस इंडिया में फिफार बैन हो चुका और गाइस जो 54 चाइनी से बैंड चुका उनका लिश्ट देख सकता हो गाइस और निउस भी देख सकता हो गाइस एरहा निउस लाव डीजिटल स्ट्राइक करते हुए 54 चीनी आप्स को बैन कर दिया है जो देश की सुरक्षा के लिए खत्रा बन गए थे इससे पहले भारत ने चीन में बने कुल 224 आप्स को बैन कर दिया था लेकिन खबरों के मताबिक उनमें से कई आप्स नाम बदल कर भारत में ऑपरेट कर रही थी जिसकी वज़े से सरकार न 54 चाइनीज आप्स पर भारत ने लगाया बैन कि निशी थाथों में पहुंशता था और इससे भारत की चुरच्छा को खत्रा पैदा हो सकता था भारत में पबलिक और को भी खत्रा पैदा होसकता इसी आधार पर पहले भी भारत सरकार ने 2020 में 250 से भी ज़ादा चाइनीज आप्स को बैन किया था सबसे पहले जून 2020 में केंद्र सरकार ने 69 एप्स को बैंड किया था तब सरकार ने TikTok, UC Browser, Shareit, WeChat जैसे एप्स पर प्रतिबंद लगाया था जून 2020 में सरकार ने 69 एप्स को बैंड किया था इसके बाद उसी साल सितंबर 2020 में भी 118 एप्स बैंड किये गए नवंबर 2020 में भी सरकार ने 43 चीनी एप्स बैंड किये थे इससे पहले भी भारत में अब तक चीन के कुल 224 एप्स को बैंड किया जा चुका है लेकिन सुरक्षा एजिंसियों को इस बात की आशंका थी कि देश में बैंड हुए ये एप अब दूसरे नाम से अब भी ऑपरेट हो रहे हैं इलेक्ट्रानिक्स और सूचना प्रोद्योगी की मंत्राले के मुताबिक कई एप्स चीन और दूसरे देशों में भारती यूजर्स का डेटा भीज रहे थे इसके बाद ही सरकार ने ताजा फैसला लेते हुए 54 चाइनीज एप्स पर प्रतिबंध लगाया है सरकार ने बैन हुए सभी एप को गूगल प्ले स्टोर से हटाने का आदेश भी दिया है चाइना के जो ऐसे एप्स जिनके उपर इस बात की अशंका होती है कि ये जासूसी की करविदियों में लिप्थ हो सकते हैं ये भारती यूजर्स के डेटा को विदेशों में सनांतरित कर सकते हैं चाइना में इस्थित एप्स में जो सर्वर्स हैं वहां पर सनांतरित कर सकते हैं और जिसका की दुर्पयों चाइना की सरकार की द्वारा किया जा सकता है तो ऐसे एप्स पर लगातार बैन लगाय जा रहा है, लगातार उनके विर्योद सक्त करवाई की जा रही है सरकार ने इन एप्स के जरीए एकटा किये जा रहे डेटा और उनके इस्तमाल को लेकर सवाल उठाए थे और इस संबंद में एप्स को चलाने वाली कमपनियों से सफाई भी मांगी थी लेकिन कमपनियों के जवाब से सरकार संतुष्ट नहीं हुई जिसके बाद एप्स को बैन करने का फिर्यों नहीं हुए